हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मैं चैनल, आज हम गटागट बनाने वाले हैं, जो गटागट कम और बहुत ही टेस्टी वाली आशदी है इसी चैनल पर मैंने सौफ का शर्बत डाला हुआ है सौफ का शर्बत अच्छी तरह पक जाने के बाद, जब हम उसे चान लेते हैं, तब जो सौफ का चूरा बचता है आखरी में, उसको मैंने सुखा कर एक बार मिक्सी में चला लिया है यहां मैं नीबू ले रही हूँ, साथ में अद्रक है नीबू का रस अच्छी तरह से में निकाल लेना है, और इस सौफ के चूरे में डाल देना है यह सौफ का चूरा एक कटोरी था, और उसमें पूरी तरह से यह भीग जाए, इतना रस होना चाहिए नीबू का इसमें मैं कई चीज़ें और डालने वाली हूँ, जो की आयरुवेदिक आउशदी कही गई है, जो हमारे घर में ही होती है इस से इसका सौफ तो बहुत बढ़ ही जाता है, और साथ में इसके आउशदी यह गुन भी बढ़ जाते है यदि मैं इसके गुन बताने बैठों तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी, इसे जब आप बनाएंगे खाएंगे तो आप जान जाएंगे यहाँ आप एक कटोरी सौफ को पीस कर भी उसमें नीमबू का रज़ इस तरह से मिला सकते हैं यह पूरी तरह से भीग चुका है अब हमें दो चमच काली मिर्च लेनी है उसे हमें हलका सेक लेना है दो चमच अजवाइन लेनी है उसे भी हलका सेक लेना है दो चमच जीरा लेना है उसे भी हमें हलका सेक लेना है और इन सभी चीज़ों को मिक्सी के जार में डाल देना है थोड़ी से यहां हमें हींग लेनी है और हींग को भी इसे में जार में हमें डाल देना है इसके साथ ही अद्रक के टुकडे ये भी हमें जार में डाल देने है और इसे अच्छी तरह से पीछ लेना है और उसे हमें सौफ में मिला देना है यहां मैं आम करस ले रही हूँ यह थोड़ा सा मैंने आम करस लिया हुआ है इसके साथ हमें शक्कर डाल देनी है यहां जिस कटोरी से मैंने सौफ ना पी थी उसी कटोरी को भरकर मैंने शक्कर ले हुई है अब इस तरह बिल्कुल गाढ़ा हो जाए जब यह आम करस चलाते हुए करिब मुझे यहां साथ मिनिट लगे है तब हमें यह सौफ का चूरा, काली मेर, जीरा जो हमने पीसा हुआ था सब वो सारा इसमें डाल देना है और अच्छी तरह से से चला लेना है टोटल दो कटोरी सौफ हमें लगती है एक कटोरी सौफ में हम निम्बू का रस मिलाते हैं और एक कटोरी सौफ आखरी में डलती है एक छोटी चमच काला नमक और एक छोटी चमच सादा नमक इसमें मिला देना है अच्छी तरह से अब हमें इसे थाले में निकाल लेना है अब हमें एक कटोरी सौफ को हलका भून लेना है और उसका चूरा करके इसमें मिला देना है और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेना है फिर इसकी छोटी छोटी से हमें गोलियां बना लेनी है और शक्कर को हमें अच्छी तरह से पीस लेना है इस पर हमें ये गटागट डालते जानी है थाकि इसकी एक लियर इस पर बन जाए और गटागट आपस में चिपके नहीं इसमें सौफ अधिक होने के कारण ऐसीडिटी नहीं होती गर्मियों में यह शीतलता देता है जब आपको आमकरस ना मिल पाए तो काली खजूर में केवल आप इस चूरे को मिक्स कर लीजे और ये रेडी हो जाती है काली खजूर की गुठली निकालकर अच्छी तरह मसल कर और ये सारा चूरा उसमें मिला देने से गटागट बन जाती है इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें